Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आपको Gangaur Puja की सामग्री बताऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो पूजन में आपको अपना ओढ़ना, अपनी चुनरी जो भी आप ओढ़ते हो वो ओढ़कर बैठना है। आप अगर ब्यावली साल की पूजा करें तो अपनी ब्याह चुनरी ओढ़कर आपको बैठना है और चुनरी ओढ़कर, नथ पहनकर, मेहंदी मांडकर ही आपको अपनी पूजा करनी है। चुनरी आप कैसी भी ले सकते हैं, जो भी आपके यहाँ लेती हो वो चुन्नी आप ले सकते हैं। तो इस प्रकार से ये देखिए, जो भी चुन्नी आप ओढ़ते हो वो चुन्नी ओढ़ें, नथ पहने और पूरा सोलह श्रृंगार करके अपनी Gangaur की पूजा करें। और Gangaur की पूजा के लिए सबसे पहले आपको अपनी चुन्नी ओढ़नी है। फिर आपको चाहिए Gangaur माता की मूर्ति, तो पाँच का सेट या दो का सेट जो भी आप लेते हो वो आप लें। Gangaur माता की अगर मिट्टी की मूर्ति बनाई हो तो वो लें। ये भी मूर्ति मैंने घर पर बनानी सिखाई है, घर पर सजानी सिखाई है। इन सभी का वीडियो जो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी मैं। और इसी के साथ साथ अगर आपके यहाँ मूर्ति नहीं होती हो, थापा लगता हो तो थापा आप लें, थापा बनाएं। इसके बाद छांटा देने के लिए जल चाहिए, तो जल में थोड़ा सा दूध मिलाकर ये छांटा देने का जल हम तैयार करेंगे। इसके बाद हमें दूब लेनी है, बहुत सारी दूब लेनी है क्योंकि दूब के आसन पर ही हम Gangaur माई को विराजित करते हैं। छांटा देने के लिए दूब की ज़रूरत होती है, तो इसके बाद हम दूब लेंगे। अब दूब लेने के बाद हम कुछ फूल लेंगे। फूलों के साथ साथ दूब की, जैसे मैंने आपको बताया, छांटा देने के लिए दूब के गुच्छे आपको तैयार कर लेने हैं। इसके बाद आपको छांटे का सामान लेना है। उसमें एक चांदी का छल्ला, एक चांदी का सिक्का, कौड़ी, कई लोगों के यहाँ एक रुपये का सिक्का भी लेते हैं, हल्दी की गांठ और इसी के साथ साथ हमें सुपारी लेनी है। तो ये छांटा देने का सामान हमें लेना है। ये हम हमारे जल में डालकर Gangaur माई को छांटा देंगे। इसके बाद हमें मोली चाहिए और मोली लेने के बाद अब हम लेंगे माता को चढ़ाने के लिए सुहाग पिटारी, सुहाग का सामान लेंगे। तो Gangaur माता को जो भी सुहाग का सामान चढ़ाना चढ़ाया जाता है वो हम लेंगे। इसके बाद हम गेहूं लेंगे, पूजा में गेहूं की भी ज़रूरत होगी तो इसलिए हमें गेहूं लेने हैं, थोड़े से ही लेने हैं, ज़्यादा नहीं लेने हैं, एक कटोरी भर काफ़ी होंगे। इसके बाद में मुख्य जो प्रसाद होता है, Gangaur को गुने चढ़ाए जाते हैं, कई लोगों के आटे के फल चढ़ाए जाते हैं, तो जो भी आपके यहाँ चढ़ाए जाते हों वो आप लें। इसके बाद आपको लेनी है रोली, टीका करने के लिए Gangaur माई को और सभी घर वालों को, और टिक्की देने के लिए भी चाहिए। इसके बाद मेहंदी लेनी है आपको, गुली हुई मेहंदी और काजल लेना है। तो काजल लेंगे हम Gangaur माई की टिक्की लगाने के लिए। तो ये सब सामान आपको लेना है। इसके बाद आपको कोई भी मेवे, मिठाई, हलवा, पूड़ी ले लेना है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से करें, मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ऐसे और वीडियोस के लिए। साथ ही साथ टिक्की देने के लिए एक प्लेन वाइट पेपर भी ले लें, इसे मैंने कार्डबोर्ड पे लगाया है ताकि ये खड़ा रह पाए। Thank you very much for watching. Please like, share, subscribe.